दुनिया की हलचल पर पैनी नजर परताल दुनिया भरकी देखिये जुड़िये ताकि मिले सही नजरिया जानने और खोजने का समझने का कि क्या चल रहा है आसपास और साथ समंदर पार आखिर हम है ग्लोबल सिटिजन नमश्कार परताल दुनिया भरकी में आप सबका स्वागत है 2021 से 2022 का सफर हम आप देश दुनिया कर चुकी है और हमारे साथ ही कोरोना की नई नसल चारो तरफ फैल चुकी है और शायद जिस तरह से हमने 2021 में देखा कि कोरोना दूसरे ढंका एक एक्विलाइजर यानि सब को एक ढंक से परिशान करने वाला, खौफ करने वाला, खौफ में डालने वाला, जान माल का नुकसान करने वाला है उसी तरह से ओमिक्रॉन भी दिखाई दे रहा है कि शुरू हुआ दक्षन अफरीका से लेकिन इस समय अमरीका, यूरो, भारत तमाम देशों में इसकी गिरफ्त बढ़ती जा रही है लेकिन साथी साथ 2021 में हमने यह भी देखा कि जिस समय देश और दुनिया महामारी से लड़ रही थी, ठीक उसी समय तमाम देश कूटनीती में एक दूसरे के खिलाफ खेमा बंदी करने में कोई मौका नहीं चूक रहे थे युद्ध की आशंकाएं बहुत तेज होती दिखाई दी, वहीं दूसरी तरफ अफगानिस्तान सहित बाकी जगा सेंटरल एशिया में राजनीती दूसरे धंग से मोड लेते हुए दिखाई दी, जहां अफगानिस्तान में अमरीका ने बहुत करारी हार जेली, वहीं दूस दूसरी तरफ चीन को निशाने में लेकर रणनीती दूसरे धंग से बनानी की शुरुवात की, इस साल भी जिस तरह से चीन के खिलाफ ऑस्टेलिया और जापान साथ आए हैं, सैने संदी हुई है, उससे ऐसा लगता है कि 2021 में जो युद्ध और टकराव की आशंकाएं थी, वह अभी भी जिन्दा हैं और दूसरे धंग से गडवंधन की तरफ बढ़ रही हैं, जहां तक सेंट्रल एशिया की बात है, इस समय हमें दिखाई दे रहा है कि सेंट्रल एशिया में तमाम अलग-अलग देशों पर, दूसरे धंग से राजनीती बहुत तेजी से उच्छा कजाकिस्तान, कजाकिस्तान में जिस तरह से हिंसा का दौर पिछले कुछी दिनों में सामने आया है, जिस तरह से लोगों को वहां पर निशाने अप पर लिया गया है, वहां की सरकार के खिलाफ सरकार ने तेल की कीमतों में जबर्दस इजाफा किया था, उसके खिलाफ जो पूरा का पूरा आंदोलन चला और उस आंदोलन में जो शकलें सामने आ रही है जो उनकी मांग सामने आ रही है वह बहुती कट्टरपंती सोच का परिचायक बनी हुई है जिस समय हम आपसे बात कर रहे हैं उसमें रूस ने वहां दखल दी है लेकिन कजाकिस्तान जो बहुत एहम देश है सेंट्रल एशिया का जो चीन और रूस के करीब है दोनों ही देशों की जो कूटनीती है उसमें एक एहम भूमिका अदा करता है कजाकिस्तान और इस पर अमरीका सहित यूरोप की दूसरे ढंग से निगाहे रही हैं इस पर हमने बात की प्रबीर पुरकायस थे प्रबीर जिस तरह से नए साल में देश और दुनिया ने जब प्रवेश किया तुरंथी जिस तरह की खबरे आ रही है और खास और से सेंट्रल एशिया से कजाकिस्तान से जिस तरह की खबरे आ रही हैं वह काफी चिंता पैदा करने वाली हैं कजाकिस्तान नैश्रल रिसोर बहुत ही सम्रिद्ध है रूस से और चीन से उसका संबंध बरकरार है बाकी जो यूरोप और अमरीका की निगाहें वहां पर लंबे समय से बनी रही है तेल और यूरेनियम सहित तमाम और खनिश प्रदार्थों का बहुत केंद्र रहा है जिस तरह से तेल की कीमतों में जो दिखाई दे रहा लेकिन जिसे खबरों को समझने के लिए जरूरी है कि हम जाने कि यह जो दौर है कजाकिस्तान का उसके पीछे की कहानी क्या है पीछे कर पहले थोड़ा वहां क्या हो रहा है वह भी बातचीत कर ले क्योंकि इस वक्त वहां पर करीब 18 पोलीस या सिक्यूर बता रहा हूं, दूसरे निव्स चैनल से भी कुछ इसी तरह का खबर आ रहा है, बड़े पैमाने जो हिंसा हुई है, आलमाटी शहर में हुई है, सबसे बड़ा शहर है, कज़कस्तान का, और उसमें आपका जो कैपिटल है, उसमें अभी भी इस तरह का कोई खबर नहीं है, प वो पेल के दाम बढ़ने के वज़े से शुरू हुआ है, पर इस वक्त काफी बहुत सरे ऐसे रिवांस आ रहे हैं, जिससे उसमें राजदितिक शक्तियां भी इसमें काफी शामिल है, जो कुछ हद तक वहां की जो राजदितिक परिस्तितिय उसको बदलना चाहते हैं, उन् पे अधिकार होनी चाहिए, और ये भी डिमांड में से एक है, कि रूस के साथ जो साबरिक शक्ति चुक्ति वगारा हुई है, वो सब रद कर दिया जाए, और एकनॉमिक जो हमारी एक यूनियन है, दूसरे मुलकों के साथ, पास-पास के मुलकों से, उससे भी निकला जाए तो इसमें साथ यह है कि कुछ राज़ितिक शक्ति इसमें शामिल है, क्या ये कलर रेविलूशन कह सकते है, या और कुछ है, वो भी देखने की बात है, शुरुआद जब हुई पर ये और किसी तरह किसका मौड जा रहा है। तो ये जो रूस की मदद का जाना और उसके बाद से कैपिटल को भी दूसरे ढंग से जो देख रहे हैं लोग, वो क्या क्यों ऐसी स्थितियाई कि रूस को हस्तक्षेप करना पड़ा, रूस से सैने मदद गई? देखिए, जब अस्थिरता हाथ से बाहर जाने की संभावना दिखी, तब उन्होंने उनकी जो प्रेजिडेंट है, तासिम तुकायेव, तो उन्होंने अपील की, जो एसियो देश है, और खास्तोर से रूस से, और रूस के साथ और भी एक-दो मुलकों की उन्होंने मदद मांगी, और ये मदद जब पहुंची है, अलमाटी पहुंची है, तब लगता है कि वो अभी नियंटरन के, उस नियंटरन में आ रहा है, तो ये क्या सिर्फ एक बहुत बड़ा कुछ होने वाला था, जिसको रोक दिया गया है, ये अभी कुछ हद तक सिविल वार की तरफ जाएगा देखने की बात है, पर इसके आप जो पीछले की बात बता रहे थे, कि हाँ पर नुरु सुल्तान नजरबयेव के, करीब सौवेट इवनियन की पतन के बाद, उनका इस जगह हों, इस जगह पे, काजकस्ताल पे पूरा उसका कंट्रोल था, और उन्होंने कासिम त सत्पा तो सौब दी, पर अभी भी सब्पत्ती और कंट्रोल उनी के पास है, तो कासिम तोकायव ने गोशना जो की है, नुरु सुल्तान नजरबयेव के, जो अभी भी उनकी कुछ पावर्स थी, सेक्रोरिटी काउंसिल के हैड वो खतम कर दी है, इसके बात क्या होगा, दे काजगस्तान में सबसे जो तेल बड़ा ओईल फील्ड है, वो शेवरॉन के पास है, तो यह हम न समझें कि यह वहां की खनिच संपत्ती जो है, वो सिर्फ काजगस्तान के सरकार के पास है, ऐसा नहीं है, तो इनके नजर, आपने जो कहाँ, बिलकुर सही है कि काजगस्तान क जो मिनरेल्स की रिसोर्स है उस पर नजर वेस्टन मुलकों की है और ये देखते हुए ये एक कलर रेवलूशन की और टर्ण हो सकता है ये देखने की बात है देखना पड़ेगा हमें क्या है पर इस पर अगर हम एक कदम पीछे जाए तो ये भी हमें समझना पड़ेगा जो हम अफगानिस्तान की पतन के बाद अम्रीकी फॉट जोब वहां से भागे तब से हम कह रहे हैं कि सेंट्रल एशिया प्लें में आएगा क्योंकि अफगानिस्तान जब हड़ गया अमरीका के कबजे से तब दूस्त्रे संट्रल एशियन मुलकों में कैसे अमरीका ताकि पैदा करके फिर अमरीका वहां गुशने की कोशिश करे या नहीं क्या यूक्रेन का जबाग कजकस्तान से दे रहे हैं अमरीका नेटो तो ये देखने की बात है और इसलिए उन्होंने तुरंथ अपने एड मांगा मदद मांगा रश्रूस से और उसने अपने सेनाए भ तो तो ये निगता है ऑर लगता है कि नजर वर दूसलता नजर वर ठेखिलाब जो गुस्था है लोगोंकी इसको कम करने के लिए कासमतोकांश केव लेंफ जो कदम उठाए है ताकि ये चीजे ये कम से कम निशाने में न रहे तेल का दाम उन्होंने फिर कम कर दिया है तो लोगों की जो डिमांड्स थी जो रोजबर्रे की जिंदिगी की जो डिमांड्स थी वो उन्होंने तो मांग लिया है पर राजडितिक जो परिवर्तन की मांग है वो कभी मांनने क लिए को दिसर्क त्यांद ही ऑगा पर एक दिल्चस्पी के खाबर यह है कि काजकस्तान सिर्फ सबसे बड़ा एंग उरेनियूम प्रोडूसर वो तो सभी जानते हैं कि बड़ा दुनिया में है तेल का एक बहुत बड़ा प्रडूसर है पर बिट्कॉइन माइनिंग में अमरिका के पाफ बाद दूसर नमबर पे इस वक्त है तो दस परसें बिट्कॉइन माइनिंग जो है रुख गया है काज़कस्तान से इंटरनेट जब बंद हो गया और यह भी देखना पर एगा कि इसका देश के अंदर इसका क्या असर पर एक हिस्सा जो बिट्कॉइन वाईनिंग कर रहा था वो इस से काफी परिशान जरूरोगा कि बंद हो गया एक आखरी चीज जो मैं जिसकी तरफ आपका ध्यान देलाना चाहूंगी कि जब हम कजाकिस्तान की बात कर रहे हैं तो जिस तरह से चीन और रूस के पूरा के मैप में भी हमें दिखाई दे रहा है नक्षे में दिखाई दे रहा है कि सेंट्रल एशिया में चीन, रूस, यूर में दिखाई इस रात्रा ने काली है, पूरा रास्ता निकाला है वह भी कजाकिस्तान उसका एक एहम हिस्सा है उसए में जिस तरह से यह पूरा का पूरा गुस्सा बाहर आया है और तेल वाला मुदका आया है वे कनेक्स हैं इसके आर्थिक हित और जुट journalists हैं क्योंकि कजाकिस्तान रूस और चीन के बहुत करीब माना जाता है सोविय संग के विखड़न के बाद सिर्फ इकलौता यही देश है जहां पर पिछले 30 सालों से 91 से लेकर अभी तक जो शाशन है वो तकरीबन लाल के आसपास है मैं लाल के आसपास तो नहीं मानता हूं क्योंकि वो तेल का जो पायदा है कितना काजकस्तान के लोगों को पहुँचा है कितना ओलिगार्कों को पहुँचा है यह तो देखने की बात है और ये भी एक बहुत बड़ा वजय है कि इन जगों पर एक ऐसे शक्तिया निकल रही है जो पूजीबात को फिर वसी तरह स्थापना करना चाहते जो इस्टन यॉरोप में बुलकों में हुआ है तो आम जनता के हित के लिए तेल की जो इस्तमाल है तेल की रेविनियूस की इस्तमाल है वो ना होके कुछ चंद लोगों की भले के लिए इस्तमाल हो वो देखने की बात है शेवरॉन जब वहां कर वहां सबसे बड़ा तेल और फील्ड का मालिक है 50% मतलब उसका पूरा कंट् तब सोचने की बात है कि कहां तक कि हां वो सोचलिस्ट पॉलिसीज है वो नहीं है पर अमरीका की ये पहले से ही रुझान रही है कि सेंट्रल एशिया को कैसे हमारे हाथ में ले आए उसके लिए ने कई बुलकों में इन्हों ने अपने सामरिक अड़े वहां पर लगाये थे वो बेसे सुनके थे वो दीरे धीरे कमजोर हो रहा है और अफगानिस्तान की पतन के बाद और बहुँकर के बन रही है तो इसलिए यहां अस्थिरता पैदा करना ये नेटो शक्तियों की एक चाल हो सकती है और हमें मानना चाहिए कि इस तरह के कुछ वहाँ होगा तो इसमें ये लोग खेलेंगे दूसरी बात यह भी है कि इस्लामिक जो तथाकतित इस्लामिक फोर्सेस क्योंकि ये सही माने में इस्लामिक धार्मिय नहीं है ये तो राजदितिक शक्तिया है इसलाम को एक कैसे विरोध करेंगे वो देखने की बात है क्योंकि जो बहेडिंग की बात आ रही है कई शादिया करने की डिमांड की जा रही है रूस से सामरिक चुक्ति पैक्ट को खारिश की बात आ रही है ये सोब देखते हुए लगता है कि इसके पीछे ऐसे ताक्ते भी है पर तर्क कि इसने इसमें शामिल नहीं है करकी सरासर कहा है हम कजाकस्तान के सरकार के साथ है तो देखने देखने वाली बात है इसमें कौन कौन सी सक्षक्तिया है कुछ चंद दिनों में साफ हो जाएगा अभी तो दो ही तिन दिन हुआ है चंद दिनों में वो भी साफ हो जाएगा पूरी दुनिया को एक बार फिर दूसरे ढंग से अपनी गिरफ्त में लिया है जिस समय हम आप से बात कर रहे हैं नए साल में जब दुनिया ने प्रवेश किया उस समय इतने बड़े पैमाने पर इतनी तेजी से भारत सही तमाम देशों में यह फैलेगा इसकी आशंका तो ज प्रवेश फैला है कितना बड़ा पैमाने पर यह माँ खत्रा है देश और दुनिया के लिए देखे पहली बात जिस रफ्तार से यह उमिक्रॉन की यह नसल फैल रही है यह किसी भी और नसल से ज्यादा संक्रामक है इसमें कोई दोरा नहीं है कि इन्फेक्शन करने की टाकत ट्रांस्मिशन जिसे कहते हैं यह करने की ताकत इसमें और सब नसलों से काफी ज्यादा है इसका मतलब जब ग्राफ उपर चलने लगती है नंबर्स बढ़ने लगती है एक करीम करीम वर्टिकली उपर जा रही है दूस्ते मुलकों भी देखे हमारे यहां भी देखे ग्राफ बड़े तेजी से एकदम टेक आफ करती है कि संख्या बहुत तेजी से बढ़ती है यह बुलक के हिसाब से न देखे शहरों के हिसाब से देखे क्योंकि फैलता तो है एक दूसरे के संबंद से ही तो देश की हिसाब से नहीं फैलेगा यह जगहों पर फैलेगा और इस वक्त देखें तो मुंबई दिल्डी कलकत्ता तीन शहरों में बड़ी तेजी से इसकी बढ़त दिखाई देखने को मिल रहा है तो यह देखते हुए साफ है कि संख्या डेल्टा से काफी आगे जाएगा जो वेव विजयरागबन साब ने जो साइंटिफिक अडवाइजर टूपीय में उन्होंने पहली कहा था सेकेंड वेव तुबाख कि तीसरा वेव भी आएगा यह तीसरा वेव वो है और यह बहुत तेजी से फैलेगा इसका असर जो है इतना सीरियस बिमारी पैदा नहीं करत से ही है कि अगर सौन लोग बिमार पढ़ेंगे उसमें से जितने लोग पहले डेल्टा में सीरियस बिमार पढ़ रहे थे उतसा जाना पढ़ा पर अगर दस गुना ज्यादा बिमार पढ़ते हैं तो अगर ऐस्पटाल में पहुंचने पॉपुलेशन है चाहे अमरीका हो चाहे यॉर्प हो जो हमारे हाँ हो अभी बहुतों को तो वहां पर सीडियस बिमारी होने की खत्रा है अस्पिताल में जो पहुंच रहे हैं स्टैटिस्टिक्स आंक्रे को देखते हुए लगता है ज्यादा-ज्यादा अनुवैक्शिनेटे लोग जो हुए सीडियस बिमार पढ़ रहा है पर जो वैक्शिनेटेड है उनके अंदर अस्पिताल पहुंचने के बावजूद भी बहुत सीडियस इंटनसिव केरे में पहुंचने वाला स्थिती नहीं आ रहा है साफ है वैक्शिनेशन बहुत जरूरी है आने वाले दिन अभी कम से कम दो हफते एक महिना तक जो ओमिक्रॉन है उसका ग्राफ तमाम देशों में अपने अपने हिसाब से अभी बढ़ेगा और इस खत्रे को हमें जहेलना होगा और आप जैसा कह रहे हैं कि इसके लिए बुनियादी स्वास सुविधाओं को मजबूत करना उसके धाच को भी करना है मास्क नकाब पहनिए अच्छी मास्क पहनना है अतलब N95 मास्क ही पहनने की जरूरत है इस वक्त तर्क कपड़े की मास्क से इस वक्त नहीं चलेगा सामाजी की दूरी नहीं फिजिकल दूरी बरकरा रखनी चाहिए दूरी रखिए ताकि एक दूसरे को हम है तो घर में नहीं है टेस्ट करिए इस वक्त सब की जिम्मेदारी है एक बात बहुत साफ है कि हमारे आगे इस समय कोरोना महामारी का जो खत्रा है वह तो बहुत तगड़ा है ही इससे देश-दुनिया किस तरह से निकलेगी किस तरह से अर्थ विवस्था वापस पट्री पर आएगी वह एक ऐसा संकट है जिसका जवाब निश्चित तोर पर किसी के पास नहीं हमें और आपको मिलकर ही खोजना होगा खुद को बचाना होगा आसपास को बचाना होगा और साथ ही साथ जिस तरह से विश्व कूटनीती बार-बार टकराओ की और आगे बढ़ रही है युद्ध की आशंका बार-बार बलवती हो रही है शायद इसे रोकने के लिए भी इसे समझना जरूरी है और जरूरी हस्तक्षेप करना बेहर जरूरी है यह सब हम आपकी मदद से कर पाएंगे इसलिए आपसे गुजारेश है कि आप देखिए लाइक करिए न्यूस क्ल